गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे Morphologyoffloweringplants. इनमें हमने प्रीवियस वीडियो में Plantbody और वेरियस हैबिटेट का अध्ययन किया था। आज हम पढ़ने जा रहे हैं उसी Plantbody का एक महत्वपूर्ण पार्ट Root, अर्थात जड़ के बारे में हम आज डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करें हम जड़ की, तो जड़ का ओरिजिन कैसे होता है, तो आप सब जानते हैं बीज, बीज में भ्रूण उपस्थित होता है और भ्रूण में एक विशेष संरचना जिसे मूलांकुर कहते हैं उपस्थित होती है और मूलांकुर से ही जड़ का ओरिजिन होता है। तो जनरली आप ये कह सकते हैं कि सीड होता है, सीड में एम्ब्रियो या भ्रूण उपस्थित होता है और इस भ्रूण के दो पार्ट होते हैं, प्लूम्यूल और रेडिकल। रेडिकल पार्ट Root को फॉर्मेशन करता है और जो प्लूम्यूल पार्ट है वो शूट का फॉर्मेशन करता है। तो आ, जो जड़ों का ओरिजिन होता है वो इस रेडिकल पार्ट से होता है। अब बात करते हैं जड़ों के कुछ सामान्य लक्षणों की, तो निम्न है। सबसे पहले बात करें तो it is descending part of plant axis. मैंने बताया था कि जो प्लांट है वो एक सेंट्रल एक्सिस से घिरा रहता है या केंद्रीय अक्ष से घिरा रहता है और इस केंद्रीय अक्ष को हम प्लांट एक्सिस कहते हैं। तो प्लांट एक्सिस का जो डिसेंडिंग पार्ट होता है ये जड़ का फॉर्मेशन करता है, अर्थात असेंडिंग पार्ट तो स्टेम लीव्स का फॉर्मेशन करता है और जो डिसेंडिंग पार्ट है वो Rootsystem का फॉर्मेशन करता है, अर्थात जो जड़ें हैं वो इसके डिसेंडिंग पार्ट से बनती है। नेक्स्ट कैरेक्टर की बात करें तो क्लोरोफिल इज एब्सेंट, पर्णहरित इनमें अनुपस्थित होता है। जड़ों में आप सब जानते हैं कि जड़ें सामान्यतः नॉन ग्रीन पार्ट है Plantbody का, इनमें क्लोरोफिल एब्सेंट होता है, अतः ये अपना न्यूट्रिशन स्वयं नहीं बना सकती है। हम नेक्स्ट कैरेक्टर की बात करें तो शेप is cylindrical, इनका आकार सामान्यतः बेलनाकार होता है, अर्थात ये सॉइल के नीचे की तरफ वृद्धि करती है जो कि एक सिलेंड्रिकल शेप में लगातार बढ़ती जाती है। नेक्स्ट कैरेक्टर की बात करें तो there is no distinction of nodes and internodes, इसमें कोई स्पष्ट पर्व और पर्व संधियां देखने को नहीं मिलती है। जबकि हम तने की बात करेंगे तो तने में नोड और इंटरनोड जैसी संरचनाएं देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ किसी प्रकार की कोई पर्व और पर्व संधियां देखने को नहीं मिलती है। या आप यूं कह सकते हैं कि ना तो इनमें लीव्स देखने को मिलती है, ना ही किसी प्रकार की कोई एक्सिलरी बड यहाँ देखने को मिलती है। नेक्स्ट कैरेक्टर की बात करें तो leaves and buds are absent. क्यों? क्योंकि इनमें नोड्स, अ, नहीं पाए जाते हैं, तो लीव्स एंड बड्स, पत्तियां और कलिकाएं भी सामान्यतः इनमें अनुपस्थित होती है। क्यों? क्योंकि हमने जब Plantbody का वीडियो देखा था तो आपने देखा होगा Plantbody में जो लीव्स का ओरिजिन हो रहा है वो नोड रीजन से हो रहा है और नोड रीजन पे ही एक्सिलरी बड उपस्थित होती है जिनसे लीव्स का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ किसी प्रकार की लीव्स और बड देखने को नहीं मिलती है। नेक्स्ट कैरेक्टर की बात करें तो root apex is covered by protective cap called root cap. जड़ों के सीड्स पर अर्थात मूल सीड्स एक विशेष, अ, सुरक्षात्मक संरचना से घिरा रहता है जिसे Root कैप या मूल गोप कहा जाता है। गोप के द्वारा ही जड़ों की लगातार वृद्धि होती है। गोप का प्रमुख कार्य यह है कि यह मिट्टी के घर्षण से जड़ों को बचाने का कार्य करता है, अर्थात जो सॉइल फ्रिक्शन होता है उससे बचाने का कार्य Root कैप करता है। नेक्स्ट कैरेक्टर की बात करें तो growing point is sub terminal. यहां वृद्धि करने वाला जो सिरा होता है या, या सीड्स होता है वो सब टर्मिनल होता है, अर्थात उपअंतस्थ प्रकार का होता है। जबकि हमने स्टेम में देखा था कि स्टेम की जो वृद्धि हो रही थी वो एपिकल, अ, बड के द्वारा हो रही थी या टर्मिनल बड के द्वारा हो रही थी, जबकि यहां जो Root में ग्रोथ देखी जाती है वो ग्रोथ पॉइंट सब टर्मिनल कहलाता है, अर्थात उपअंतस्थ, अ, सीड्स से इनमें वृद्धि देखी जाती है। नेक्स्ट कैरेक्टर की बात करें तो lateral branches grow from interior of the root. जड़ों में जो पार्श्व शाखाएं निकलती है इनकी उत्पत्ति सामान्यतः इंटीरियर ऑफ the root अर्थात जड़ों की आंतरिक सतह से होती है। अतः आप कह सकते हैं कि इन पार्श्व शाखाओं या पार्श्व जड़ों की उत्पत्ति एंडोजिनस प्रकार की होती है। पार्श्व शाखाओं की बात करें तो पार्श्व शाखाओं में सामान्यतः जड़ों में द्वितीयक और तृतीयक मूल्य देखने को मिलती है जो कि Root के लेटरल साइड में उपस्थित होती है और लेटरल ब्रांचेस का फॉर्मेशन करती है। तो जो लेटरल ब्रांचेस, अ, का जो ओरिजिन होता है वो सामान्यतः एंडोजिनस प्रकार का होता है। नेक्स्ट कैरेक्टर की बात करें तो it is positively hydrotropic geotropic, अर्थात आप कह सकते हैं कि ये सामान्यतः धनात्मक गुरुत्वानुवर्ती और धनात्मक ही जलानुवर्ती प्रकार की होती है। अतः ग्रेविटेशनल फोर्स की तरफ बढ़ने का कार्य करती है, अर्थात गुरुत्वाकर्षण बल की ओर, अ, वृद्धि करती है और सामान्यतः जल की तरफ भी अधिक ग्रो करती है। जिस, अ, सरफेस या एरिया में जल इजीली अवेलेबल होता है वहां ये ज़्यादा ग्रो करती है। तो, अ, पॉजिटिवली हाइड्रोट्रोपिक भी होती है और पॉजिटिवली, अ, जियोट्रोपिक भी होती है। नेक्स्ट कैरेक्टर की बात करें तो इट मे बी न्यूट्रल और नेगेटिवली फोटोट्रोपिक। ये सामान्यतः प्रकाश के प्रति उदासीन हो सकती है या प्रकाश के प्रति ऋणात्मकता शो करती है। क्यों? क्योंकि, अ, जड़ें सामान्यतः सोइल के नीचे ग्रो करती है या वृद्धि करती है, तो प्रकाश की इन्हें कोई विशेष आवश्यकता नहीं होती है। तो आप कह सकते हैं कि प्रकाश के प्रति ये न्यूट्रल होती है या नेगेटिव फोटोट्रोपिक होती है। इनके अलावा हम और कुछ, अ, कैरेक्टर्स की बात करें तो Root पर यूनिसेलुलर Root हेयर्स प्रेजेंट होते हैं, अर्थात इनमें एक कोशिकीय मूल रोम देखने को मिलते हैं जो कि सामान्यतः Root कैप के मार्जिनल एंड पर स्थित होते हैं। अर्थात जड़ों में एक कोशिकीय मूल रोम देखने को मिलते हैं जो कि जल व खनिज लवणों का अवशोषण या एब्जॉर्प्शन करने का कार्य करते हैं। ये सॉइल से विभिन्न प्रकार के, अ, आयंस या न्यूट्रिशन लेने का कार्य करते हैं। इनके अलावा जड़ों के, अ, हम और कुछ लक्षणों की बात करें तो जड़ों में वेस्कुलर बंडल की बात करें तो जड़ों में अरीय संवहन पुल देखने को मिलते हैं, अर्थात रेडियल वेस्कुलर बंडल इनमें देखने को मिलते हैं, जिनमें जाइलम और फ्लोएम अलग-अलग त्रिज्या पर स्थित होते हैं और ये एकांतर क्रम में पाए जाते हैं, अर्थात जाइलम और फ्लोएम अलग-अलग त्रिज्याओं पर स्थित होते हैं जो कि अल्टरनेट फॉर्म शो करते हैं, अर्थात एकांतर क्रम में ये उपस्थित होते हैं। इनके अलावा जड़ों में जो पार्श्व वृद्धियां देखने को मिलती है ये Root अपेक्स से नहीं होती है, Root अपेक्स के बिहाइंड वाला जो पार्ट होता है वहां से ये लेटरल ब्रांचेस या लेटरल ग्रोथ हमें देखने को मिलती है, जिन्हें हम द्वितीयक जड़ें या तृतीयक जड़ें कहते हैं। तो, अ, स्टूडेंट्स ये थे कुछ, अ, जनरल कैरेक्टर्स द Root या जड़ तंत्र के। अब बात करते हैं विशेष पॉइंट्स की, जैसे in some plants roots are totally absent. कुछ ऐसे प्लांट भी प्रकृति में देखने को मिलते हैं जिनमें जड़ें पूर्णतया अनुपस्थित होती है, अर्थात उनके जीवन में जड़ें उपस्थित ही नहीं होती है। प्राय ऐसे प्लांट्स को जड़ रहित, अ, कहा जाता है, अर्थात ऐसे कुछ प्लांट्स हैं जिनमें बेलेनोफोरा, कस्कुटा, मीरियोफिलम, सिरेटोफिलम और यूट्रिकुलेरिया, ये पांच प्लांट ऐसे हैं जिनमें सामान्यतः जड़ें अनुपस्थित होती है, अर्थात, अ, इनमें Rootsystem टोटली एब्सेंट होता है। इनके अलावा हम एक और विशेष, अ, बिंदु की बात करें तो एक प्लांट है पोडोस्टेरमोन। पोडोस्टेरमोन एक ऐसा पादप है जो कि एंटायर प्लांट is root, जो कि पूरा ही पादप Root होता है, अर्थात एंटायर प्लांट is root, पूरा जो पादप होता है वो जड़ में रूपांतरित हुआ रहता है। अतः आप कह सकते हैं कि, अ, जो पोडोस्टेरमोन प्लांट है ये पूरा प्लांट ही Root में कन्वर्ट हुआ रहता है। अतः पोडोस्टेरमोन प्लांट को, अ, Root प्लांट भी कहा जाता है। तो ये कुछ की पॉइंट्स थे, अ, जो आपको ध्यान रखनी है। इनके अलावा हम बात करें Root के कार्य की या फंक्शन ऑफ रूट्स की, तो जड़ों के सामान्यतः कुछ, अ, विशेष कार्य होते हैं जो निम्न हैं। अब हम बात करते हैं Functionsofroot, अर्थात जड़ों के मेजर कार्य की हम बात करें तो जड़ों के वैसे तो, अ, सैकड़ों कार्य होते हैं, लेकिन यहाँ हम कुछ, अ, महत्वपूर्ण कार्य के बारे में डिस्कस करेंगे। इनके अलावा जो मॉडिफाइड रूट्स होती है उनके विभिन्न कार्य होते हैं, वो हम, अ, अनदर लेक्चर में डिस्कस करेंगे। यहाँ मैं जड़ों के जो कुछ विशेष कार्य होते हैं उनके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। तो जड़ों के कार्य की बात करें तो पहला कार्य होता है absorption of water and minerals. ये अवशोषण का कार्य करते हैं, अर्थात जड़ें मृदा से जल और खनिज लवणों का अवशोषण करने का कार्य करती है, जिनकी सहायता से ये जल और खनिज लवणों को जड़ों से होते हुए तने और पत्तियों तक पहुंचा सके। तो इनका जो मेजर कार्य होता है वो अवशोषण का होता है। ये भूमि से या मृदा से जल या खनिज पदार्थों के अवशोषण का कार्य करती है। सेकंड, अ, फंक्शन की बात करें तो provide stability, gives anchorage to plants. ये प्लांट्स या पादपों को स्थायित्व प्रदान करती है, अर्थात भूमि में प्लांट्स को इरेक्ट या सीधा रखने का जो कार्य है वो जड़ों का ही है। अर्थात जड़ें प्रमुख आधार स्तंभ की तरह कार्य करती है, जिनकी वजह से प्लांट्स या पादप सीधे या इरेक्ट अपनी पोजीशन बनाए रखते हैं। तो, अ, पादपों को मूल आधार प्रदान करने का कार्य जड़ें करती है।
नेक्स्ट फंक्शन की बात करें तो सिंथेसिस ऑफ ग्रोथ हार्मोन्स, ये विभिन्न प्रकार के वृद्धि हार्मोन, अ, का संश्लेषण करती है। जैसे आपने पढ़ा होगा प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स, पादप वृद्धि नियंत्रक, इन पादप वृद्धि नियंत्रक का संश्लेषण भी जड़ों में होता है। तो ये विभिन्न प्रकार के ग्रोथ हार्मोन्स, अ, का सिंथेसिस करने का कार्य भी करती है। नेक्स्ट फंक्शन की बात करें तो स्टोरेज ऑफ फूड मटेरियल्स, इनमें विभिन्न प्रकार के भोज्य पदार्थों का संग्रह होता है। विभिन्न प्रकार के भोज्य पदार्थों, अ, की बात करें तो जड़ों में विभिन्न प्रकार के रूपांतरण या मॉडिफिकेशंस देखने को मिलते हैं, जो कि अलग-अलग प्रकार के भोज्य पदार्थों को संग्रहित किए रहते हैं, अर्थात ये भोज्य पदार्थों को संग्रहित रखने का कार्य भी करती है। तो ये थे स्टूडेंट्स महत्वपूर्ण या मेजर फंक्शंस जो कि, अ, एक सामान्य जड़ के होते हैं। इस वीडियो में मैंने Root के ओरिजिन, जनरल कैरेक्टर्स और मेजर फंक्शंस के बारे में आपको डिटेल से समझाया है। I hope आपको ये कंटेंट पसंद आया है। तो आप मेरे इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, शेयर और मेरे यूट्यूब चैनल Zoologyclasses को सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले दिनों में मैं Morphology के ढेर सारे वीडियोस आपके लिए लेकर आऊं। Thanks, thanks for watching me. जय हिंद।